यहाँ हवान ने यूएल से और बच्चों की बात की तो यूएल चौंक गया और पूछा, तुमने क्या कहा? हवान ने कहा, जितने ज्यादा परिवार उतना अच्छा। यूएल ने कहा, तुम्हारी बात समझ में नहीं आ रही। हवान ने सोचा कि यूएल और बच्चे बनाने को लेकर उत्साहित है और उसने कहा, तुम्हारे नीचे गीला दिख रहा है। यूएल ने हवान को प्रेम करने से रोकने की कोशिश की और कहा, रुको रुको। हवान ने कहा, सच में रुकना चाहो? यूएल स्माइल्ड और कहा, चलो बिस्तर पर चलते हैं। लेकिन हवान ने कहा, बिस्तर बहुत दूर है, मैं वहां तक इंतजार नहीं कर सकता, मैं यहीं प्यार करना चाहता हूँ। और वे प्रेम करने लगे। लेकिन यूएल डर गया क्योंकि वह गर्भवती है और उसे बच्चे को सुरक्षित रखना है। यूएल ने कहा, हवान, इतनी सख्ती से मत करो, धीरे करो। हवान अच्छे मूड में था और कहा, यह तुम्हारी सजा है उस समुद्र तट पर भागने के लिए। तुम्हें पता है कि मैं तुम्हारी कितनी चिंता कर रहा था। हवान ने कहा कि उनका बच्चा उन्हें बहुत प्यार करेगा क्योंकि उनके पिताजी बहुत हैंडसम हैं, और वे प्रेम करते रहे। लेकिन जल्द ही हवान ने कहा, यूएल, कभी मेरा साथ मत छोड़ना, हमेशा मेरे साथ रहना और कुछ भी मत सोचो, बस मेरे साथ रहो। यूएल, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। और उसी समय हवान ने अपनी फेरोमोन्स छोड़ी। यूएल उसे सूंघ सकता था और उसने और प्यार मांगा और कहा, हवान, मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ। हवान भावुक हो गया और कहा, तुम नहीं जानते मैंने इस पल का कितना इंतजार किया है। प्रेम करने के बाद वे बिस्तर पर चले गए। यूएल ने कहा, मैं थक गया हूँ, मुझे सोना है। हवान ने मुस्कराकर कहा, ठीक है ठीक है, सो जाओ। लेकिन अचानक यूएल ने हवान से पूछा, तुम मुझे कब से पसंद करते हो? हवान ने जवाब दिया, पहली बार जब मैंने तुम्हें देखा। यूएल ने कहा, इतने लंबे समय से तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? हवान ने कहा, मुझे डर था कि तुम मुझे छोड़ दोगे। मैं तुम्हारे साथ बस रहने में ही खुश था, इसलिए यह पल मेरे लिए एक सपना जैसा है। फिर यूएल ने हवान से पूछा, क्या तुम हमेशा मेरे साथ रहोगे? और हवान ने यूएल को चूमा और कहा, हाँ, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। अब सो जाओ यूएल। हवान का फ्लैशबैक। मैं एक ऐसे परिवार में पैदा हुआ था जहां पीढ़ी दर पीढ़ी डोमिनेंट alpha पैदा होते आए हैं। मैं एक दुर्लभ डोमिनेंट alpha हूं और सच में यह मेरे परिवार के लिए एक आशीर्वाद है। बचपन से ही मुझे जो भी चाहिए था वह मिल जाता था। बड़े होते समय मैंने सभी तरह के खतरनाक काम किए।
कोई भी मुझे नियंत्रित नहीं कर सकता था। हमें उसे तुरंत स्थानांतरित करना पड़ा। कोई भी मुझे अफवाहों के कारण स्वीकार नहीं कर रहा था। फिर हमें उन स्कूलों में प्रयास करना चाहिए जहां बीटा छात्र जाते हैं। मेरे लिए सब कुछ उबाऊ था जब तक कि मैं यूएल से नहीं मिला। मुझे याद है कि यूएल ने कैसे पूछा, यह पहली कक्षा की दूसरी ग्रेड है, तुम कौन हो? मुझे उसे देने का मन हुआ। यह पहली बार था जब मैंने उसे देखा था और यह इच्छा बढ़ती गई। मैं चाहता था कि मैं उसके पास अकेला रहूं, इसलिए मैंने एक लड़के से कहा कि वह यूएल का दोस्त न बने और पैसे की पेशकश की। जल्द ही सभी छात्र यूएल को अकेला छोड़ने लगे और कभी-कभी उसे मारने की कोशिश करते थे। एक दिन मैंने यूएल को अकेले एक मशीन बॉक्स के पास बैठे देखा। मैंने पूछा, क्या हुआ यूएल? तुम्हारे कपड़े फिर से गंदे क्यों हैं? यूएल ने मेरी ओर देखा और कहा, अगर तुम मेरे साथ रहोगे तो तुम भी मुश्किल में पड़ जाओगे। हवान ने जवाब दिया, नहीं, यह ठीक है, कुछ नहीं होगा, आओ अपने कपड़े बदल लो। इस तरह हवान और यूएल दोस्त बन गए। फिर हम कई जगहों पर जाने लगे। हम एक कॉफ़ी शॉप में गए। यूएल ने पूछा, क्या कॉफ़ी शॉप खोलने के लिए ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होती है? मैं भी एक दिन खोलना चाहता हूँ। हवान ने कहा, कैसा रहेगा अगर मैं यह दुकान तुम्हारे लिए खरीद दूं और तुम्हें दे दूं? यूएल ने मुस्कराते हुए कहा, मैं तो बस मजाक कर रहा था, बाद में अगर मुझे कोई नौकरी नहीं मिली। हवान ने सच में उस कॉफ़ी शॉप को यूएल के लिए खरीदने का विचार किया। फिर यूएल ने पूछा, क्या alpha की गंध इतनी खराब होती है? लेकिन मुझे कुछ भी नहीं सूंघता, शायद एक दिन मैं सूंघ सकूंगा। मैं तुम्हारे फेरोमोन सूंघना चाहता हूँ। हवान सोच रहा था कि यह तब तक संभव नहीं है जब तक वे दोनों एक ही जगह नहीं रहते। इसलिए हवान ने यूएल के साथ रहने का मास्टर प्लान बनाया। जब यूएल के माता-पिता बाहर गए तो हवान ने उनकी कार दुर्घटना करवाई और वे दुर्घटना में मर गए। हवान ने कहा, यूएल, अब तुम कैसे रहोगे? क्यों ना मेरे साथ शिफ्ट हो जाओ। उस समय यूएल अपने माता-पिता को खोकर दुखी था, इसलिए उसने हवान के साथ रहने के लिए सहमति दी। धीरे धीरे हवान ने अपने फेरोमोन्स छोड़ने शुरू किए और यूएल को आकर्षित किया। इस तरह उसने यूएल का प्यार जीत लिया। हवान ने उसे कुछ दवाएं भी दी, जिससे यूएल omega बन गया। 9 साल बाद वे आखिरकार प्यार में हैं। फ्लैशबैक खत्म हुआ। यूएल सोफे पर सो रहा था। हवान अंदर आया और उसे बिस्तर पर सोने के लिए कहा।
लेकिन यूएल ने कहा कि वह यहाँ ठीक है और बाबू को भी यह पसंद है। हवान मुस्कराया और कंबल लाया और यूएल को दिया। फिर हवान ने अपने दिल में यूएल के माता पिता से माफी मांगी और यूएल की देखभाल करने का वादा किया। इस तरह हवान और यूएल हमेशा खुशी खुशी रहते थे, अपने बच्चे के आने का इंतजार करते हुए। और इस कहानी का यहाँ अंत हुआ। मैंने इस कहानी के सभी 10 हिस्सों को समझाया है। धन्यवाद इसे देखने के लिए। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो शेयर, लाइक, comment और subscribe करें। मैं अगली बार एक नई कहानी के साथ आऊंगी, तब तक सुरक्षित रहें।